हेलो एवरीवन, आज हम सिक्स्थ क्लास की विज्ञान की कार्यपुस्तिका में अध्याय तेरह हैं, चुंबकों द्वारा मनोरंजन में दिए गए गतिविधि और प्रश्नों को अच्छे से हल करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आगे से जो मैं और वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और मेरी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो देखिए एक बार शुरुआत करते हैं। यहाँ पर गतिविधि एक है इसमें और इसमें दिया है कि चित्र में दिखाए अनुसार एक पुष्टे के बीचों बीच एक आलपिन उल्टी करके गाड़ दो। आलपिन का नुकीला सिरा ऊपर की तरफ रहना चाहिए। एक चुंबकीय सुई का उपयोग करो। आलपिन के ऊपरी सिरे पर चुंबकीय सुई लगाओ एवं उस पर चौक से निशान लगाकर घुमाओ। चुंबक के रुकने पर देखो कि चुंबक किस दिशा में ठहरता है। ऐसा तीन चार बार करो एवं निम्न प्रश्नों के उत्तर दो। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, इस तरह से आपको करना है। ये एक पुष्टा है और यहाँ पर देखिए ये आलपिन है और इसका नुकीला सिरा जो है वो ऊपर की तरफ लिया गया है और यहाँ पर ये ये वाली आलपिन है, ठीक है, इसका नुकीला सिरा ऊपर है और यहाँ पर ये है चुंबकीय सुई। अब इसने कहा है कि चौक के निशान वाला सिरा किस दिशा की ओर रुकता है, तो हमेशा उसी दिशा में रुकता है। अगर उत्तर में ठहरा है तो वो उत्तरी ध्रुव है। क्या हर बार घुमाने पर चुंबक का निशान वाला सिरा किसी विशेष दिशा में रुकता है? हमेशा एक ही दिशा में ठहरता है। तुम चुंबक के इस गुण का उपयोग करके क्या पता लगा सकते हो? इसका प्रयोग करके हम दिशा का पता लगा सकते हैं। आगे है, अगर यही प्रयोग चुंबक के छोटे टुकड़े से करें तो क्या होगा? इसमें है हाँ, सभी चुंबकों के दो ध्रुव होते हैं, यानी कि कोई भी चुंबक हो, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, हर ध्रुव के जो चुंबक होती है उसके दो ध्रुव होते हैं। एक ध्रुव को बोलते हैं एन और दूसरे को एस, यानी कि एन से बनता है नॉर्थ और एस से बनता है साउथ, यानी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। तो इस तरह से अब आगे गतिविधि दो है यहाँ पे।
और इसमें है कि तुम अपने आसपास दैनिक जीवन में काम आने वाली वस्तुएँ जैसे रबड़, कील, पेंसिल, ब्लेड, कागज़, धागा, ऑलपिन, सेफ्टी पिन, एल्यूमिनियम, चमड़ा, प्लास्टिक, पत्थर, पौधे, हेयर पिन को बारी बारी से चुंबक के पास लाओ और देखो क्या होता है, सारणी में भरो। तो यहाँ देखिए ये चुंबक की ओर आकर्षित होती हैं वो चीज़ें हैं और चुंबक की तरफ आकर्षित नहीं होती है वो चीज़ें हमें अलग अलग जो है इनमें लिखनी है। तो जैसे सेफ्टी पिन है वो आकर्षित होगी, कील भी आकर्षित हो जाएगी, ब्लेड आकर्षित होगा, ऑल पिन, लोहे का बॉक्स और लोहे की चूड़ी, ये सब चुंबक की तरफ आकर्षित होगी। लेकिन जो रबड़ है वो चुंबक की तरफ आकर्षित नहीं होगा। धागा, प्लास्टिक, एल्यूमिनियम, चमड़ा और कागज ये चुंबक की तरफ आकर्षित नहीं होंगे। आगे अब यहाँ पर इसमें है कि उपरोक्त प्रयोग करने के बाद नीचे दिए खाली स्थान को भरो। वे वस्तुएँ जो चुंबक की ओर आकर्षित होती हैं वे वह चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं और वे वस्तुएँ जो चुंबक की ओर आकर्षित नहीं होती है वह अचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। अब इसी तरह से यहाँ गतिविधि तीन है कि राम अपनी चुंबक बनाना चाहता था। इसके लिए उसने एक लोहे का ढक्कन लिया और चुंबक को 50 से 60 बार उस पर बिना हाथ उठाए घिसा। उसके बाद उसने लोहे की पिनों को अपनी बनाई चुंबक की ओर आकर्षित करके देखा तो वस्तु आकर्षित नहीं हुई। यहाँ देखिए एक बार, ये जो तस्वीर दिखाई गई है ये राम की तस्वीर है। ये चुंबक बनाना चाहता है। उसने लोहे का एक ढक्कन लिया था लेकिन उसने चुंबक को बिना उठाए ही घिसा, वो भी पचास साठ बार तो घिसा लेकिन चुंबक को उठाया नहीं उसने। तो उसके बाद उसने जो है लोहे को पिन के चुंबक की ओर आकर्षित करके देखा तो वो, वो जो है आकर्षित ही नहीं हुई। तो इसमें क्वेश्चन है कि राम की बनाई चुंबक में क्या कमी रह गई, तो इसमें हम लिखेंगे कि राम ने गलत किया। चुंबक बनाने के लिए चुंबक को एक सिरे से दूसरे सिरे तक रगड़ना था, उठाना था और फिर उसे दूसरे, उसे सिरे से दूसरे तक ऐसे ही पचास साठ बार दोहराना था, तभी चुंबक बननी थी, तभी चुंबक बनेगा। तो यहाँ पर ये राम ने गलत किया है कि चुंबक को जो है रगड़ कर उठाया नहीं है। अब आगे यहाँ पर है ख क्वेश्चन कि अगर तुम्हें चुंबक बनानी हो तो तुम किस प्रकार बनाओगे। तो क्या करेंगे कि एक सिरे से दूसरे सिरे तक उठाएँ, फिर उसी सिरे से दूसरे सिरे तक पचास से साठ बार दोहराने पर चुंबक बन जाएगी।
अब आगे है यहाँ पर करके देखो। चुंबक से एक ऑलपिन को चिपकाओ, उसके सिरे से दूसरी ऑलपिन लटकाओ। इसी प्रकार एक के बाद एक ऑलपिन लगाकर देखो कि कितनी ऑलपिनों की लड़ी बनती है और क्यों। यदि पहले सिरे से चुंबक को हटा दें तो क्या होगा? यह है कि चुंबक हटाने पर सारी ऑलपिन गिर जाएगी, क्योंकि वे सभी चुंबक की चुंबकीय शक्ति से ही चिपकी हुई थी। अब आगे यहाँ इसी तरह गतिविधि चार दे रखी है कि एक बीकर में थोड़ा पानी भरो। यहाँ पर देखिए ये पानी भर रखा है इसमें बीकर में। और अब कागज़ की छोटी नाव बनाकर उसके ऊपर की ओर से पाँच छः आलपिने फंसा दो ताकि पिनों के कुछ भाग बाहर आ जाएँ। इस नाव को बीकर में तैराओ। तो यहाँ पर देखिए ये नाव बना रखी है, नज़र आ रही है ना बीकर के अंदर छोटी सी यहाँ पर नाव नज़र आ रही है। देखिए इसमें क्या किया है इसने कि ऊपर से पाँच छः ऑलपिने फंसा दी उसमें और पिनों के कुछ भाग बाहर आ जाए इस हिसाब से उसने जो है नाव में और जो है नाव को अंदर छोड़ दिया है। अब इसमें है कि बीकर की तली या साइड से एक चुंबक लगाओ, इसे चलाने की कोशिश करो। तो अब क्या होगा इस तरह से चलाने से? इसने क्वेश्चन पूछा है कि स्टील का गिलास या कटोरी लेंगे तो भी क्या नाव चलेगी? नहीं चलेगी। अब आगे है ऐसे पदार्थों की सूची बनाओ जिनसे बने बर्तनों में तुम यह क्रियाकलाप कर पाओगे। तो ये क्रियाकलाप कागज और प्लास्टिक में कर पाएँगे। अब आगे है यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कि तुम चुंबक का उपयोग और कहाँ कहाँ करते हो। तो चुंबक का प्रयोग जनरेटर में होता है, टेलीफोन, लाउड स्पीकर, खिलौने आदि में होता है। आगे है यहाँ कि तुम चुंबक द्वारा ऐसे ही और भी खेल खेल सकते हो, ऐसे ही एक खेल का चित्र बनाओ। तो यहाँ पर देखिए ये चित्र बना रखा है इसी तरह से, और इसकी यहाँ पर पोल दिखा रखी है। देखिए ये नॉर्थ है चुंबक का हिस्सा और ये है साउथ, यानी ये उत्तरी ध्रुव है, ये वाला उत्तरी ध्रुव है और ये जो है वो दक्षिणी ध्रुव है। तो इस तरह से यहाँ पर बना रखा है। आगे है यहाँ पर कि तुम्हारे पास कोई चुंबक है और तुम चाहते हो कि वह वैसी ही रहे, उसे बचाने के लिए तुम क्या-क्या सावधानियाँ रखोगे। जब चुंबक का उपयोग ना हो तो उसके ऊपर धारक अच्छे से रखें, ऊपर से कभी न गिरने दें, तो फिर चुंबक जो है वो सही रहेगी। अब यहाँ पर गतिविधि पाँच दी गई है इसमें कि दो छड़ चुंबक ए तथा बी लो, इनमें से ए चुंबक को धागे से बांधकर स्टैंड पर लटकाओ।
अब बी चुंबक के उत्तरी ध्रुव को बारी बारी से ए चुंबक के ध्रुवों के पास लाओ, देखो आकर्षण होता है या प्रतिकर्षण। यह प्रक्रिया बी चुंबक के दक्षिणी ध्रुव से दोहराओ, देखो क्या होता है। यहाँ पर देखिए बच्चों, ये एक छड़ ली गई है, ये देखिए ये एक छड़ ले रखी है। अब इस छड़ में जो है ये धागा, धागे से दो जो है चुंबक बांध कर जो है चुंबक को धागे से बांध कर स्टैंड से यहाँ पर लटका दिया गया है। ये लटकी हुई है देखिए, है ना। इनके ए सिरे हैं, ये ए वाले सिरे। ये एक चुंबक अलग से है जो बी सिरे वाली है, एक ये है देखिए। तो इसने क्या किया है, ये कहता है ए चुंबक के ध्रुवों के पास लेकर आनी है, बी वाला ध्रुव जो है ये पास लेकर आना है, ये बी वाला यहाँ ए वाले के पास लेकर आना। फिर कि देखो आकर्षण होता है या नहीं। फिर जो है बी चुंबक के दक्षिणी ध्रुव से दोहराना है इसी तरह से। तो फिर इसने कहा है आकर्षण होता है या नहीं। तो इसमें क्या होता है बच्चों, अगर हम उत्तरी ध्रुव वाला हिस्सा रखेंगे, यानी कि चुंबक के जो हैं एक हिस्सा एन होता है और एक होता है एस, एन यानी कि उत्तरी ध्रुव और एस होता है दक्षिणी ध्रुव। यदि हम उत्तरी ध्रुव के पास उत्तरी हिस्सा एन को एन से मिलाएंगे तो प्रतिकर्षण होगा। अगर हम एस से एस को मिलाएंगे तो भी प्रतिकर्षण होगा। लेकिन जब हम एन से एस मिलाएंगे तो आकर्षण होगा, या फिर एस से एन को मिलाएंगे तो भी आकर्षण होगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर देखिए लिखा है आकर्षण और प्रतिकर्षण। उत्तरी ध्रुव एन है और उत्तरी ध्रुव एन, दोनों को मिलाएंगे प्रतिकर्षण होगा। दक्षिणी ध्रुव है और उत्तरी ध्रुव है, इनको मिलाएंगे तो ये आकर्षित करेंगे एक दूसरे को, आकर्षण होगा। उत्तरी ध्रुव एन और दक्षिणी ध्रुव यानी एस, इनको मिलाएंगे उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी को तो आकर्षण होगा। और अगर हम सेम सेम ध्रुव मिलाते हैं, यानी कि दक्षिणी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव, तो फिर प्रतिकर्षण होगा, कोई आकर्षण नहीं होगा। तो बच्चों ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है और नेक्स्ट पार्ट मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में ही लेकर आऊँगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, इसे लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।